दोस्तों अगर आपका जमीन रोड लेबल से अगर 6-7 फिट नीचो होता है तो हम सोचते हैं कि क्यों नहीं वहाँ पे बेस्मेंट बना लिया जाए या फिर और भी जरूरते होती है बेस्मेंट बनाने की जैसे कि हम बड़ी बिल्डिंग बना रहा हैं तो वहाँ पे हम पार् के परपस में यूज हो जाता है तो हमारी जगह बच जाती है और फिर हमें अगर हमारी जमीन अगर रोड से नीची होती है तो हमें फीलिंग भी नहीं करना होता है तो इस तरह हमारे कोस्ट के बहुत सेविंग हो जाती है तो इस वीडियो में आपको यहीं बताऊंगा कि अ और फिर उसका जो रिटेनिंग वाल लियांगी जो आरश से वाल अम साइट साइट से देते हैं वह हमें उसम effektका कैसे बांधना है और हमें जो फ़लॉरhol याणि जो पुरा ऐसा भानुदेसें हिस दालते हैं उसमें गर में कहीं से भी कहीं सीपेज या लीकेज का चांस नहीं रहेगा और आपकी घर भी काफी मजबूत होगी तो चलिए वीडियो को डीटेल में सुरू करते हैं राफट फार्म डिशन बनने से पहले एक चोटी से भात हमें यह जान लेनी होते हैं यहाँ जाहां पर घर बन रहा है। यहाँ पर वीडियो में इस पाइल यहाँ पर नजर आ रहा है। दोस्तों यह करीब मेरा 10 feet का यहां पर पाइल किया गया है 3 मीटर का और इसमें 6 सरीय 10 mm और 12 mm का यूज किया गया है वैसे मैं बता दूं तो अगर आपका मिट्टी का मिट्टी सही है मजबूत है और वाटर का जो लेयर है वो उपर नहीं है तो आप वहां पे पाइलिंग नहीं करा है और डिरेक्ट आप वहां पे जो राफ्ट फाउंडेशन होता है यानि पीलर खड़े करे जाल बांदे और पिर उसकी कास्टिंग कर सकते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि पहले पाइलिंग कि आप देख रहें जो हमारे फूटिंग के लिए जो गड़धा गया है और जो हमारा जिस पर राफ्ट फाउंडेशन हमें पूरे एरिये में डालना है उस पे हम PCC कर रहे हैं तो जो हमा आपको जाल इतमें बांदना यानि जो सरीया यूज करना है अपने राफ्ट पांडेशन बनाने के लिए वह आपको 12 mm का स्टील यूज करना है और दोस्तों बहुत जगा ऐसा देखा जाता है कि लोग सिंगल जाल में अपना सरीया बांद देते हैं राफ्ट पांडेशन का औ लेकिन यह भी दोस्तों आपके एरिये पर डिपेंड करता है मिट्टी पर डिपेंड करता है और आपके बिल्डिंग के लोड पर डिपेंड करता है कि आप उसके उपर कितना फुलोर बनाने वाले हैं और कितना उस पर लोड आने वाला है तो यहां मैं आपको दिखा रहा ह साइट से यहां पर बीम दिया गया है और बीम से फिर उसको सरीया को बांदा गया है जैसे च्छत में हम क्रैंक तोड़ते हैं वैसे ही क्रैंक यहां पर देखे आपको डबल जाल में सरीया बांदना है सिंगल जाल में आपको सरीया नहीं बांदना है वो अक्सर देखा जाता ह कि यह फैल हो जाता है अगर कोई आपका सीरर फोर्स लगता है या तेज भुकम कजटका आता है तो वहीं दोस्तों जब भी आप जाल बान दे और जब आप पीलर खड़े करेंगे तो हमने दोस्तों कभी फूटिंग होता वह भी सिंगल ना पया दिना तर्बबल में कि यहां पर पूटिंग देना है नीज होगื кहा बहुत देखा जाता है लोग छोटा-छोटा चेंज लेकिन यह गलत तरीके यह सोाला दोस्तों कम से कम अब आगे तक निकालना चाहिए यहां आप देख सकते हैं कि जो हमारा राफ्ट है अगर इसकी चौड़ाई ज्यादा है इसमें बीच में से आप देख सकते हैं यहां पर प्रवाइड किया गया है ताकि यह सेक्षन को यानि कि जाल को डिवाइड कर ले लोड उस पर ट्रांस्मीट हो जाए हमारा पूरा इसलिए आपको वहां दिया गया है जो है दोस्तों यहां पर तीन इंच हाइड की बांधी गई है जो कि थार थाल कि जाए तो इसलिए जांए पर यहां पर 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 और दीवारेथे मोड़ के मोड या और देख रहा है बीम में एल फसाया गया है यह 6-8 इंच का आपको पूरे यानि कि एल मोड़ा गया है यह जो आर्शीसी वाल बनाना है यह आपका रोड लेवल जितना भी आपका हाइट है अगर आप मालने जे 6 फिट उपर है आपका रोड लेवल तो आपको सिस करें कि 1.5 फिट उससे उपर तक बनाया जाए आर्शीसी वाल ताकि कहीं से पानी उसमें अंदर आने की समस्य ना रहे और दोस्तों अगर आप हैवी इस्ट्रक्चर बना रहा है तो जो आर्शीसी वाल चारों साइट से आप दे रहा है उसमें आप डवल सरीय जरूर प्रोवाइड करें अल्टरनेट औ अगर हलकी बिल्डिंग बना रहा है और आपके दिवार में सपोर्ट है मतलब दूसरे का मकान है तो आपको सिंगल जाल वहां दे के और बाहर से आप चार इंच उसमें कास्टिंग कर सकते हैं और अंदर से चार इंच की अप दिवार उठा के उसका 9 इंच का दिवार बना स तो इससे आपका कोश्ट का सेविंग भी हो जाता है तो दोस्तों ये राफ्ट फांडेशन में आपको जरूर ध्यान देनी है